हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सबका स्वागत है हमारे चैनल पर। मैं हूं SUPER MASTER से राजन साहू। आप सब देख रहे हैं आज की इस क्लास को बेहतरीन टॉपिक के साथ। मैं आज पढ़ाने वाला हूं भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत। आप जानते हैं कि भारत का जो संविधान है लगभग दुनिया के साठ देशों का कलेक्शन है और उन कलेक्शन में जो महत्वपूर्ण देश हैं आज मैं उस पर डिस्कस करूंगा और उन महत्वपूर्ण देशों से कुछ ऐसे महत्वपूर्ण स्रोत लाए गए हैं जो हमारे संविधान की एक विशेष, जिसको अनूठी परंपरा, अनूठी एक कृति के रूप में मान सकते हैं, इसको देने का काम किया है। और इसके साथ साथ जो विदेशी स्रोत हैं वो हमारे संविधान में कहाँ कहाँ पर हैं इसको हम लोग जानेंगे। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ और डिस्कस करते हैं एक एक पॉइंट को। सबसे पहले है ब्रिटेन द्वारा। ब्रिटेन द्वारा हमारे संविधान में क्या क्या चीज़ें हम लोगों ने ली, तो इस चीज़ को तो आप भली भांति जानते हैं कि ब्रिटेन, जिसको हम लोग इंग्लैंड बोलते हैं, और वो ब्रिटेन जो देश था भारत में लगभग 200 सालों से ज़्यादा ब्रिटेन शासन रहा, ब्रिटिश शासन रहा। और ब्रिटिश शासन द्वारा भारत शासन अधिनियम 1935, जिसको आप बहुत अच्छे से जानते हैं, 1935 में भारत शासन अधिनियम जब आता है तो भारत शासन अधिनियम के तहत जो हमारे भारतीय संविधान उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद बनना शुरू हुआ और फाइनली 26 जनवरी 1950 को संविधान पूर्णतः लागू भी हो गया। उस दौरान 1935 का जो भारत शासन अधिनियम था उसकी सबसे ज़्यादा जो विशेषताएं थीं, सबसे ज़्यादा आर्टिकल थे, उसी से या तो प्रभावित हैं या उसी से किसी न किसी रूप में लिए गए हैं। तो आप इसको बहुत अच्छे से जान सकते हैं कि जो हमारा भारतीय संविधान है उसमें सबसे ज़्यादा जो छाप है वो ब्रिटेन, ब्रिटिश संविधान की है। और इसमें महत्वपूर्ण जो चीज़ें हैं वो संसदीय प्रणाली, भारत में जो संसदीय प्रणाली है वो ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। और विधि निर्माण की जो प्रक्रिया है, विधि निर्माण कैसे विधि बनती है, कोई लॉ बनता है, वो भी ब्रिटेन से लिया गया। एकल नागरिकता जो भारत में है कि भारत के ही आप नागरिक होंगे, ना कि किसी राज्य विशेष के। भारत में एकल नागरिकता है। और ऐसे ही आप देखेंगे दूसरे देश देशों में, जैसे अमेरिका में यहाँ दोहरी नागरिकता है, तो इसको आप याद रखेंगे भारत में एकल नागरिकता है और ये ब्रिटेन के संविधान से प्रभावित है, यहाँ से लिया गया है। अगला है हमारा America. America, United State of America, जिसको हम यूएसए बोलते हैं, यहाँ से हमारे देश के संविधान के जो महत्वपूर्ण पॉइंट हैं वो सबसे ज़्यादा तो हम लोग बात समझते हैं मौलिक अधिकार की बात, और उस मौलिक अधिकार में ही स्वतंत्रता का अधिकार भी छिपा हुआ है। तो फाइनली ये दोनों चीज़ें एक हैं। इसका मौलिक अधिकार के अंतर्गत स्वतंत्रता का अधिकार भी आता है। तो मौलिक अधिकार बिल ऑफ राइट अमेरिका से लिए गए हैं और न्यायिक सक्रियता जो है वो भी अमेरिका से ली गई है। इसके साथ साथ जो भारत में और भी चीज़ें हैं मुख्य रूप से उनको भी लिया गया है, लेकिन अमेरिका के संविधान से सबसे ज़्यादा प्रभावित चीज़ है वो मौलिक अधिकार है। आगे हम देखेंगे जर्मनी के संविधान से, तो जर्मनी के संविधान से आपातकाल, जिसको हम लोग भारत के इतिहास में आपातकाल जैसी कई स्थितियाँ देखने को मिली। अब तक भारत में तीन बार राष्ट्रीय आपात लग चुका है और एक बार तो राष्ट्रीय आपात जिसको संविधान सम्मत न होकर के गैर संवैधानिक भी माना गया है, 1975 में जो इमरजेंसी लगाई गई थी पूरे भारत में, तो इसी आपातकाल की जो अवधारणा है वो हमारे जर्मनी के संविधान से, जर्मनी के बेमर संविधान से लिया गया है, इसको आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है हमारा फ्रांस। फ्रांस आप जानते हैं कि ये जो देश हैं, सॉरी थोड़ा एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि इसमें जो देश हैं आप देखेंगे ब्रिटेन, अमेरिका, फ्रांस, इसके बाद और भी जो देश हैं रूस, ये देश वीटो पावर वाले भी देश हैं और इनके जो संविधान हैं बहुत पहले से भारत से आज़ाद हो चुके थे, इनके डेवलप कॉन्स्टिट्यूशन है, तो इसी से हमारा संविधान प्रभावित है। इसकी कड़ी में हम लोग थोड़ा और देखते हैं जो अभी बाकी चीज़ें हैं, इस पर और आगे डिस्कस करेंगे। फ्रांस के संविधान से क्या लिया गया, तो फ्रांस में गणतंत्रात्मक रिपब्लिक जो व्यवस्था, रिपब्लिक सिस्टम है, वहाँ फ्रांस से प्रभावित है हमारा। तो आप बहुत अच्छे से जानते हो कि भारत में दो प्रकार की व्यवस्थाएं हैं, भारत लोकतांत्रिक भी है और गणराज्य भी है, गणतंत्रात्मक भी है। यहाँ गणतंत्रात्मक का मतलब कि यहाँ पर एक राष्ट्र का प्रमुख बन जाता है जिसको राष्ट्रपति हम लोग बोलते हैं, और गणतंत्रात्मक व्यवस्था का मतलब होता है कि लोगों का शासन और लोग अपने द्वारा राष्ट्र के प्रमुख का चुनाव करते हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्ट रूप से। इसलिए भारत में गणतंत्रात्मक व्यवस्था है और ये व्यवस्था हमारे फ्रांस के संविधान से प्रभावित है, ली गई है। कनाडा, कनाडा राज्यों में शक्तियों का विभाजन, हम लोग जो राज्यों में शक्तियों का विभाजन देखते हैं, जो सूचियाँ होती हैं, वो सूचियाँ हमारे कनाडा के संविधान से प्रभावित है और वहाँ से कहीं ना कहीं से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ली गई हैं। आगे हम देखेंगे आयरलैंड। आयरलैंड एक ग्रेट ब्रिटेन है, ग्रेट ब्रिटेन का भाग आयरलैंड है, उसी में हमारा ब्रिटेन आता है। तो आयरलैंड उस समय हम लोग जब देखते थे अपने देश आज़ादी के समय, तो उस समय आयरलैंड इंग्लैंड का ही भाग हुआ करता था। आज़ादी के बाद हमारे देश में संविधान लागू हुआ तो कई देशों से संविधान लिया गया, तो आयरलैंड भी उनमें से एक देश है जहाँ नीति निर्देशक तत्व है, जिसको हम डीपीएसपी बोलते हैं, director directive principle of state policy. तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व लिए गए हमारे आयरलैंड से, और ये नीति निर्देशक तत्व हमारे संविधान में भाग चार में, तीन में हमारा fundamental rights है, भाग चार में छत्तीस से लेकर इक्यावन तक हमारे नीति निर्देशक तत्व दिए गए हैं, जिससे राज्य के तहत इसमें काम करता है राज्य लोगों के लिए। तो ये नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से लिए गए हैं, आप याद रखेंगे।
इसके बाद है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया एक ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप पड़ता है, उसे ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की कंट्री है। ऑस्ट्रेलिया ही एक देश भी है और यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप भी है। ऑस्ट्रेलिया से हमारी समवर्ती सूची, और इस समवर्ती सूची का मतलब है कि जो सूचियाँ हैं केंद्र और राज्य के बीच जो बीच में कॉम्बिनेशन का काम करती हैं वो समवर्ती सूची हैं। जो विषय केंद्र और राज्य के बीच के रहते हैं उनको समवर्ती सूची में डाला जाता है और ये हमारे ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। और आगे देखेंगे दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका से हमारा जो लिया गया संविधान में संविधान संशोधन की प्रक्रिया, संविधान संशोधन आर्टिकल 368, आप इसको अच्छे से जानते होंगे। संविधान संशोधन की प्रक्रिया अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत होती है और तीन सौ अड़सठ जो अनुच्छेद है वो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से प्रभावित है। और संशोधन की प्रक्रिया कैसे होगी? साधारण बहुमत द्वारा, एक तिहाई बहुमत द्वारा या कोरम द्वारा या एक तिहाई बहुमत और राज्यों की सहमति के द्वारा, जो भी बहुमत की संशोधन की संविधान संशोधन की प्रक्रिया है, ये सभी प्रकार की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है। और फाइनली जो लास्ट में हमारा रूस, रूस जिसको हम लोग सोवियत संघ पूर्व में बोलते थे, आज वो वर्तमान में सिर्फ रूस बचा है। और रूस वर्तमान समय में रूस है, लेकिन जब हमारे मूल कर्तव्य उन्नीस सौ छिहत्तर में लिए गए तब उस समय यूएसएसआर था, मतलब संयुक्त राज्य सोवियत संघ था। और ये सोवियत संघ उन्नीस सौ इक्यानवे में, दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में विघटित होता है चौदह देशों में। उसके बाद रूस जो है मूल रूप से आता है और इस रूस से हमारे जो मूल कर्तव्य हैं, मूल कर्तव्य के बारे में भी आप जानते होंगे कि पहले दस थे और वर्तमान में मूल कर्तव्य ग्यारह हैं और मूल कर्तव्य हमारे रूस के संविधान से लिए गए हैं। तो ये थी विदेशी स्रोतों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी और इस विदेशी स्रोतों के जो महत्वपूर्ण पॉइंट थे इस पर मैंने डिस्कस किया। आई होप कि मैं जानता हूँ कि ये जो टॉपिक है एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछा जाएगा और आप में से बहुत सारे लोग इस समय जो UPTET का एग्ज़ाम होने वाला है ट्वेंटी एट्थ नवंबर को, इसमें इससे एक ना एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। आप इसको याद करके रखिए, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो है और आप लोगों के एग्ज़ाम की दृष्टि से जो भी आप एग्ज़ाम देंगे उसमें इससे ज़रूर कोई ना कोई प्रश्न पूछा जाता है। इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिए, बहुत बड़ी फैक्ट नहीं है, बहुत साधारण है, आप जल्दी से याद भी कर सकते हैं। बहुत बड़े देश भी नहीं है, Britain, America, Germany, France, Canada, Ireland, Australia, दक्षिण अफ्रीका और रूस। लगभग चार और चार आठ नौ देशों के बारे में मैंने डिस्कस किया जो मूलतः संविधान में हैं। और भी बहुत सारे देशों से संविधान का अध्ययन किया गया है, लिया गया है, लेकिन हम लोग मूलतः नौ से दस देशों के विदेशी स्रोतों के बारे में पढ़ते हैं जिनका एग्जाम में जिक्र होता है। तो इसी की दृष्टि से मैंने आपको डिस्कस किया। आशा करता हूँ कि आप इसको समझ गए होंगे और इसके साथ साथ आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
और अभी तक आपने हमारे चैनल पर और भी सब्जेक्ट के और भी टॉपिक के वीडियो नहीं देखे तो चैनल पर जाकर ज़रूर देखिए। बहुत सारे ऐसे वीडियो हैं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से और आपकी जानकारी की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं। आशा करता हूं कि आप समझ गए होंगे और फिर मैं अगली क्लास में मिलता हूं आपसे ऐसे ही महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ डिस्कस करने के लिए। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। आप सभी लोगों को धन्यवाद।